श्री गुरुदेवाय नमः। श्री गणेश देवाय नमः। श्री दुर्गा दिव्य नमः। आप सभी का हमारे चैनल ज्ञान भक्ति पूजा रहस्य में स्वागत है। आप सभी हमारी वीडियो देखें, पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हमारी सभी वीडियो आप सभी को प्राप्त होती रहें और आप सब उसका लाभ उठा सकें। आज हम आप सभी को आर्थिक संपन्नता के लिए नित्य उपयोगी स्वर्णिम सूत्र बता रहे हैं, जो बहुत ही उपयोगी हैं। ध्यान देकर सुनें और इसका पालन करें, लाभ उठाएं। प्रातःकाल सुबह उठकर सर्वप्रथम अपने दोनों हाथों की हथेलियों को कुछ देर देखें, तत्पश्चात उन्हें चूमें और अपने चेहरे पर तीन बार फेरें। साथ में मंत्र जपें, कराग्रे वस्ते लक्ष्मी कर मध्य सरस्वती कर मूल्य च ब्रह्मा प्रभाते कर दर्शनम। और उसके बाद नाक का दाहिना या बायां जो सुर चल रहा हो, दाहिना या बायां स्वर जो भी चल रहा हो, इड़ा पिंगला नाड़ियाँ होती हैं, उसी के अनुसार सर्वप्रथम उसी तरफ का पाँव ज़मीन पर रखें। स्नानादि के बाद ओम घृण सूर्य आदित्य नमः ओम कहते हुए तांबे की लुटिया में जल भरकर सूर्यदेव को अर्घ अर्पित करें। इसके बाद ही कोई पूजा उपासना करें। हो सके तो नियमित रूप से हनुमान चालीसा, संकट मोचन हनुमाष्टक इत्यादि का पाठ करें। घर के पूजा स्थल में एक अच्छी नारियल रखें और श्री यंत्र अपने पूजा घर पर रखें, जिससे माँ लक्ष्मी की दया बनी रहेगी। साथ में मोती शंख अपने पूजा स्थल पर रखें, जिससे भी माँ लक्ष्मी की दया आप पर बनी रहेगी। और जहाँ तक संभव हो शनिवार को ही गेहूँ पिसवाएं और गेहूँ में सौ ग्राम साबुत काले चने अवश्य मिला दें। इससे यदि शनि की साढ़े साती अठैया चल रही है तो भी उसका कोई असर नहीं पड़ेगा। घर में बनने वाली भोजन में से पहली रोटी गाय के नाम से निकालें, खिलाएं अतः आखिरी रोटी कुत्ते को खिलाएं। प्रातः चींटियों को चुनने के लिए आटा डाल दें अगर संभव हो सके तो। किसी गोलियां, आटे की गोलियां बनाकर जलाशय में मछलियों को भी खिला दें।
काली हल्दी की एक गांठ जो घर में पीसी जाती है, वो सफ़ेद, वो पीली हल्दी होती है और इन्हीं में से कोई कोई गांठ काली निकल आती है। काली हल्दी आप पसारी की दुकान से प्राप्त करके एक गांठ काली हल्दी की पूजा करके शुभ मुहूर्त में अपने घर के व्यापार स्थल, कैश बॉक्स, गल्ला तिजोरी में रखें। इससे धन का आगमन होता है। और श्री कुबेर जी, लक्ष्मी जी, इनकी उपासना करें। इससे भी माँ लक्ष्मी का आवागमन होता है और माँ लक्ष्मी की दया बनी रहती है। घर में दक्षिणावर्ती शंख पूजा स्थल पर रखें, पूजा स्थल अपने ऑफिस से अलमारी में रखें। इस ये दक्षिणावर्ती शंख माँ लक्ष्मी का भाई माना जाता है। दक्षिणावर्ती शंख जहाँ भी होता है वहाँ माता लक्ष्मी की दया बनी रहती है। आप सब इन छोटे छोटे प्रयोगों को करके देखिए, आपको माँ लक्ष्मी की दया व आशीर्वाद हमेशा मिलता रहेगा। जय माता दी।